हाय गाइस, मैं हूं मीरा सिंह और आप देख रहे हैं Meerasinghmakeover channel.
Hi guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Meerasinghmakeover चैनल में। और मैं लेके आई हूँ आप देखिए सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में मैंने आई मेकअप डाला था और ये फुल सेकंड पार्ट है। तो आज हम सेकंड पार्ट का फुल मेकअप सीखेंगे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देरी किए। Let's go.
तो फर्स्ट पार्ट में मैंने आई मेकअप बताया था आप लोगों को, और नीचे देखिए मैंने मेंशन किया हुआ है आई मेकअप का ये थंबनेल, क्योंकि मैं फर्स्ट पार्ट में आपको आई मेकअप बता चुकी हूँ, सेकंड पार्ट में फुल मेकअप बताने वाली हूँ। मेरा फेस क्लीन किया हुआ है, मैंने लिया है टोनर, और टोनर लिया मैंने बायोटेक का, एंड मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ मैं सीटाफिल का। आपको जो सूट करे वो ले, अगर आप ये ले लें तो ये सीटाफिल का मॉइस्चराइज़र बहुत ही अमेजिंग है, ऑल स्किन टाइप से। तो आप अगर ये लेते हैं तो आपको बहुत सारे मॉइस्चराइज़र लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगेन मॉइस्चराइज़र अच्छे से लगाया, अच्छे से मॉइस्चर किया है, बहुत ज़रूरी है। अगेन ये स्विस ब्यूटी का प्राइमर है और मैं प्राइमर ले रही हूँ, और ये एकदम मैक की स्टोव क्रीम जैसा रिज़ल्ट देता है। तो ये मुझे बहुत पसंद है जनरली, और आप अगर लेते हैं आप ले सकते हैं, ये बहुत महंगा नहीं है। तो ये बहुत ही अच्छा प्राइमर है और ये बहुत एक ग्लोइंग प्राइमर है, ग्लो करता है एकदम मैक की स्टोव क्रीम जैसा ही ग्लो करता है। अगेन मैं एली गर्ल का ले रही हूँ ऑरेंज करेक्टर, आप देख सकते हैं। और जहाँ जहाँ पे मेरे हल्के हल्के से दाग है, हल्के हल्के से पिगमेंटेशन है, बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ही हल्के हैं, तो मैं वहाँ पे ये लगा रही हूँ। और ये मैं डायरेक्ट लगा रही हूँ क्योंकि इसका ब्रश ही ऐसा दिया हुआ है कि आप इसे डायरेक्ट लगा सकते हैं। अगेन मैं कर रही हूँ इसको ब्लेंड, और ब्लेंडिंग गाइस बहुत हल्के हाथों से करनी है, बहुत हार्श ब्लेंडिंग नहीं करनी है, वरना जो प्रोडक्ट आपने वहाँ पर लगाया वो वहाँ से हट जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैं कितने लाइट हैंड से ब्लेंडिंग कर रही हूँ। और हमेशा जब भी आप करेक्टर कंसीलर लगाते हैं तो आपको बहुत लाइट हैंड से ब्लेंडिंग करनी है। अगेन मैंने एली गर्ल का ही कंसीलर लिया है टू शेड डार्कर, और मैं करने वाली हूँ इस ऑरेंज करेक्टर को हाइड। तो जब भी आप ऑरेंज करेक्टर लगाते हैं तो आपको हाइड करने के लिए बहुत ज़रूरी है। और गाइस जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं, जो लोग भी मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा और हिट द बेल आइकन की जो भी मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो अगेन मैंने कंसीलर भी देखिए अच्छे से लगा के और उसको मैंने कर दिया है ब्लेंड और हल्के हाथों से। और अगेन मैं लगाने वाली फाउंडेशन, और यह है मैक का फाउंडेशन, आप देख सकते हैं। और ये फाउंडेशन बस मैक का बस यही मुझे ख़राब लगता है कि इसमें ये लोग पंप नहीं देता। अगर आपको पंप लेना है तो अलग से थाउजेंड रुपीज़ का पंप देते हैं। और बाकी आप देख लो छोटी छोटी कंपनी भी पंप देती है, क्योंकि भाई मैक तो मैक है, उसने उसने अपनी एक इमेज बना के रखी है, आपको पंप मिले ना मिले, लेकिन जो मैक के दीवाने हैं वो मैक लेंगे ही लेंगे, चाहे वो सिर्फ बॉटल ही क्यों ना दे दे खाली बिना ढक्कन की, क्योंकि मैक की बात ही अलग है, ये बहुत पुराना प्रोडक्ट है और बहुत अच्छा है। तो जनरली मैक बहुत अच्छा है। मैं बहुत सारे फाउंडेशन से आप लोगों को बता चुकी हूँ मेकअप, और उसमें एक ये मैक भी है जो ये बहुत अच्छा है। तो अगेन देखिए मैंने एक ब्रश की हेल्प से पूरे फेस पे लगाया है और आप जब भी फाउंडेशन लगाते हैं तो ऐसा एक फ्लफी ब्रश हो, होना चाहिए, देख सकते हैं जिसे काबू का ब्रश बोलते हैं। इससे आप पूरे फेस पे फाउंडेशन लगा लीजिए। अगेन उसके बाद आप ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करिए। कई कई बार क्या होता है, लोग उठाते हैं डायरेक्ट ब्यूटी ब्लेंडर से ही लगा देते हैं, वो ठीक नहीं है क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत अच्छा नहीं लगता। आप पहले ब्रश से पूरे फेस पे अच्छे से लगा लीजिए, उसके बाद अगेन जो भी आपको ब्लेंडिंग करनी है वो ब्यूटी ब्लेंडर से करिए, क्योंकि उसके बाद जो ब्लेंडिंग होती है फाउंडेशन की वो बहुत अच्छी होती है। और फेस देखिए कितना ग्लो करता है, क्योंकि जब तक अच्छे से ब्लेंड नहीं होगी ना तब तक ग्लो नहीं आएगा। आप देख सकते हैं जितनी ब्लेंडिंग करेंगे उतना अच्छा फाउंडेशन आपका स्प्रेड होगा, उतना अच्छा एब्जॉर्ब करेगा स्किन में और उतनी अच्छी ग्लोइंग स्किन लगेगी आपके फाउंडेशन के बाद, आप देख सकते हैं। तो बहुत अच्छे से देखिए मैंने कर लिया है पूरे फेस को एंड नेक एरिया को भी, जो जो एरिया दिखता है आपका, जो भी आउटफिट में आपको सब जगह फाउंडेशन अच्छे से अप्लाई करना है, वरना आपका नेक एरिया एंड फेस आपका अलग से दिखेगा, जो वो बहुत ही ख़राब लगेगा। जब फोटोज़ में वो अलग से दिखता है तो अच्छा नहीं लगता है। तो बहुत अच्छे से डैबिंग मोशन में आपको करना है, तो आप देख सकते हैं। और हमेशा जब भी आप करते हैं ब्यूटी ब्लेंडर आपका डैम्प होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए ज़्यादा। अगेन आज मैं देखिए ब्राउन्जर कर रही हूँ और ये शुगर का ब्राउन्जर है। आज मैं आपको लिक्विड कंटूरिंग नहीं बता रही हूँ, आज हम ब्राउन्जर करेंगे। और ये शुगर का ब्राउन्जर बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं इसका पिगमेंट भी बहुत अच्छा है। और देखिए अगेन आपको कहाँ तक करना है, आपको फॉरहेड पे, आपको अपने चिक्स पे, आपको चिन पे एंड आपको नोज़ एरिया पे। और नोज़ आज मैं दिखाने वाली हूँ बहुत पतली, आप देख सकते हैं। देखिए नोज़ जैसे मेरी थोड़ी चौड़ी है, आप ये सब कुछ खेल इसका बहुत अच्छा है कंटूरिंग का। आप कंटूरिंग से अपना मोटा चेहरा बड़ा कर, पतला दिखा सकते हैं, पतला चेहरा मोटा दिखा सकते हैं, गोल दिखा सकते हैं, लंबा दिखा सकते हैं। कंटूरिंग जैसी करेंगे वैसा होगा। और आज मैं अपनी नोज़ काफ़ी पतली करने वाली हूँ, तो मैंने इसे बहुत अच्छे से नोज़ पे एकदम पास पास किया है, बहुत गैप में नहीं किया है। नोज़ थोड़ी सी लंबी दिखाने वाली हूँ आज मैं, आप देख सकते हैं। और उसके बाद मैं कर रही हूँ इसे अच्छे से ब्लेंड। तो ब्लेंडिंग ज़रूर अच्छे से करना, ब्यूटी ब्लेंडर से करेंगे ब्लेंडिंग गाइस तो ज़्यादा अच्छी होगी। आ, जो आप ब्रश से करते हो उससे ज़्यादा अच्छी ब्लेंडिंग इससे होगी, आप देख सकते हैं। <clears throat> अगर आपको प्रैक्टिस है तो ठीक है, अदरवाइज आप ब्यूटी ब्लेंडर ही यूज़ कीजिए, ज़्यादा अच्छा है। तो देखिए अगेन इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है गाइज। और जब भी आप ये सब वीडियो देखते हैं तो प्लीज़ इसको आप जो भी बिगनर्स हैं आप अच्छे से प्रैक्टिस किया करिए इसकी। अगेन मैं लेने वाली हूँ कंसीलर और देखिए मैं करने वाली हूँ फेस कंसील। और ये है देखिए बिल्कुल लाइट कंसीलर जिसे हम आइवरी शेड बोलते हैं। और आप देख सकते हैं ये स्विस ब्यूटी का है और ये भी बहुत अच्छा है। और जब भी आप कंसीलर करते हैं तो कंसीलर करने का मतलब होता है अपने फेस को इन्हेंस करना, हाई पॉइंट्स को दिखाना कि जितने भी आपके हाई पॉइंट्स है वो शो हों और आपका फेस बहुत अच्छा लगे, आपका मेकअप इन्हेंस करके निकल के आए। और इसको जहाँ भी आप लगाते हैं वहीं का वहीं ब्लेंड करना है, आपको पूरे फेस पे इसको नहीं फैलाना है। आप देख सकते हैं मैंने जहाँ लगाया मैं वहीं का वहीं से ब्लेंड कर रही हूँ, आईज़ के नीचे, फॉरहेड पे एंड नोज़ एरिया पे एंड अपने लिप के ऊपर, जहाँ जहाँ भी लगाया आपको वहीं का वहीं ब्लेंड करना है। ये नहीं है कि आपने लिया और पूरे फेस पे इसको ब्लेंड कर दिया कि चलो वाइट वाइट दिख रहा है, ऐसा नहीं करना है क्योंकि हम ऑलरेडी अपना कंटोर कर चुके हैं। तो आप देख सकते हैं वहीं का वहीं मैंने ब्लेंड किया है और आप देख सकते हैं इसके बाद ही फेस कितना अलग से चेंज लगने लग जाता है गाइस। तो ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी है, आप देख सकते हैं ब्यूटी ब्लेंडर से मैंने ब्लेंड किया और अच्छे से करना आपको नोज़ एरिया पे, अपना आई के नीचे आप बिल्कुल पेशेंस के साथ करना है। कभी भी मेकअप करने में एंड ब्लेंडिंग में कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी है आपको, कितनी भी लेट हो रहे हो आपको बहुत अच्छे से टाइम दे के करना है। अगेन ये है स्विस ब्यूटी का लूज पाउडर और स्विस ब्यूटी का ये बनाना शेड है और बनाना शेड मैं करने वाले अपना फेस बेक, आप देख सकते हैं मैंने लिया एक पफ और ये पफ जो है वो पीएससी का है और ये ऐसे बहुत सारे मिलते हैं। ये थोड़ा सा ट्रायंगल है, ऐसे बड़े भी मिलते हैं पर ये छोटा सा है, मुझे अच्छा लगता है, पसंद है। ये अच्छे से अपने फिंगर में फंसाइए इसको और अच्छे से अपना फेस बेक कीजिए। तो ये मैंने कर लिया है बेकिंग और बेकिंग बहुत ज़रूरी है गाइस, बेकिंग ज़रूर करेगा। अगेन ये आई मैजिक की है, देखिए ब्लशर पैलेट और इसमें से मैं लेने वाली हूँ दो शेड मिक्स करके लूँगी। एक तो मैं लेने वाली हूँ पिंक और पिंक के बाद एक मैं लेने वाली हूँ थोड़ा सा पीच कलर, तो दोनों को मिक्स करके अगेन मैं देने वाली हूँ अपने चिक्स पे, जिससे कि चिक्स बहुत अच्छे अच्छे लगे। इसके बिना तो मज़ा ही नहीं आता है मेकअप में, आप देख सकते हैं। और गाइस जब भी आप ये लगाते हैं तो बहुत अच्छे से लगाना है मर्ज करके। अगेन ये हाइलाइटर नायका का और ये बहुत अमेजिंग, आप देख सकते हैं लगाते कितना अच्छा लुक दे रहा है, फेस पे कितनी शाइन दे रहा है, आप देख सकते हैं। और नोज़ देखिए मेरी कितनी शार्प और कितनी पतली लगने लग गई है, क्योंकि आज मैंने नोज़ बहुत पतली की है क्योंकि मैंने कंटोरिंग ऐसे की है। आप देख सकते हैं कितना शाइन करने लग गया है। तो ये अच्छा है, मेरे पास हाइलाइटर और भी है बट नायका का हाइलाइटर ये बेस्ट है। और इसमें टू शेड है, एक गोल्डन है एक सिल्वर है और मैं आज सिल्वर लगा रही हूँ। अगेन फिर से मैंने ब्रश लिया है अपना और हल्के से सबको मर्ज कर दिया है, क्योंकि जब भी आप हाइलाइटर, कंटोरिंग या ब्लशर लगाते हैं उनको मर्ज करना बहुत ज़रूरी है, ये नहीं कि एक अलग से हार्श लाइन दिखे। अगेन मैंने ये क्रायोलान के लिप पैलेट लिए जो मेरी फेवरेट है, इसमें बहुत सारे शेड है। मैं जब भी आप लोग को वीडियो सिखाती हूँ तो ये मेरे लिए बेस्ट है, इसमें बहुत सारे शेड है और मैं मिक्स मैच करके कोई भी शेड इसका बना लेती हूँ, नहीं बनाना तो आप अकेले भी शेड ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैं लगा रही हूँ। और ये लिप ये लिपस्टिक लगाने से पहले मैंने हल्का सा पेंसिल लगा लिया था अपने पूरे लिप पे, जिससे कि लिपस्टिक आपकी अगर ये क्रीमी वाली है तो देर तक टिक जाए। तो जब भी आप करें तो ऐसे ही करें और आउटलाइन ज़रूर आप लिप से दें, जब भी लिप पेंसिल से आउटलाइन देने के बाद ही लगाएं। मैं डायरेक्ट लगा लेती हूँ लेकिन आप आउटलाइन दें।
नहीं तो पूरे फेस पे एक हल्की सी कोई भी लाइट कलर की लिपस्टिक लगा ले। मैं हमेशा मेकअप से पहले लगा के रखती हूँ, अगर उसके बाद कोई भी लिपस्टिक लगा लेती हूँ। अगर उसके बाद उठाया मैंने स्विस ब्यूटी का फिक्सर है और मेकअप फिक्सर ये बहुत अच्छा है, सात आठ घंटे नौ घंटे कहीं आपका मेकअप हिलने वाला नहीं है, तो मेकअप फिक्सर ज़रूर दीजिएगा गाइस, बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा हो गया है फेस पे तो देखो ऐसे आप डैब डैब कर सकते हैं, इससे क्या होता है कि और ज़्यादा आपका मेकअप फिक्स हो जाता है और वो नहीं दिखेगा। अगेन गाइज ये है Party Makeup का सेकंड फाइनल लुक, आप देख सकते हैं आज मैंने कंटूरिंग कितनी पतली दिखाई है और फेस देखिए कितना चेंज लग रहा है गाइज। तो अगर आप कंटूरिंग से अपना फेस बिल्कुल चेंज कर सकते हैं, आप देख सकते हैं मेरी नोज़ कितनी एकदम पतली और कितनी सुंदर लग रही है। तो कंटूरिंग का बहुत बड़ा रोल है गाइज। मेकअप देखने से कुछ नहीं होता है, आप लोग प्रैक्टिस क्या करिए, आप जितना प्रैक्टिस करेंगे आपका मेकअप उतना इम्प्रूव होगा। तो प्रैक्टिस ज़रूर किया करिए वीडियो देखने के बाद, आप देख सकते हैं प्रैक्टिस के बाद ये कितना अच्छा लग रहा है। तो गाइस देखते रहिए, सीखते रहिए। मिलती हूँ फिर से नेक्स्ट ट्यूटोरियल में नेक्स्ट वीडियो लेके, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।